क्या चेतना वास्तविकता का निर्माण करती है? क्या ब्रह्मांड चेतन है? चेतना संवेदनशील प्राणियों और मनुष्यों में विविधता के अधिकतम अभिव्यक्ति के लिए है। मेरे प्रिय दोस्तों, मुझे विज्ञान पत्रिका न्यू साइंटिस्ट में इस कवर स्टोरी को देखकर बहुत खुशी हो रही है। इसलिए जब मैं देखता हूँ, इस पत्रिका न्यू साइंटिस्ट में कहा गया है, चेतना ब्रह्मांड के सबसे बड़े रहस्य के बारे में दस सबसे बड़े प्रश्न। क्या चेतना वास्तविकता का निर्माण करती है? हाँ। क्या ब्रह्मांड चेतन है? नहीं। ब्रह्मांड चेतना में एक अनुभव है। अन्य जानवरों में चेतना कैसी होती है? चेतना मौलिक जागरूकता है जो सभी जानवरों और सभी संवेदनशील प्राणियों में अनुभव की आधारभूमि है। क्या भौतिकी चेतना को समझा सकती है? नहीं। चेतना भौतिकी को समझाती है। चेतना का विकास कब हुआ? चेतना अस्तित्व और जागरूकता है और अस्तित्व की जागरूकता। यह मौलिक है, यह बिना कारण के है। जो विकसित होता है वह प्रजाति विशिष्ट ज्ञान और चेतना में अनुभव के तरीके हैं। चेतना का क्या उद्देश्य है? चेतना संवेदनशील प्राणियों और मनुष्यों में विविधता के अधिकतम अभिव्यक्ति के लिए है, जो एकता की चेतना के लिए विकास का एक अंतहीन क्षितिज है। क्या आप मस्तिष्क में चेतना को देख सकते हैं? नहीं, चेतना मस्तिष्क को देखती है। क्या हम जान सकते हैं कि क्या कोई मशीन चेतन है? हाँ। जब एक मशीन भूख महसूस करने लगे, यौन अनुभव करे, अनिद्रा से पीड़ित हो और अस्तित्व संबंधी दुविधाओं का सामना करे, तब वह मशीन चेतन होगी। लेकिन वास्तव में यह कभी संभव नहीं है, क्योंकि सभी मशीनें चेतना में निर्मित होती हैं और इसलिए जो कुछ भी हम रोजमर्रा की वास्तविकता कहते हैं वह चेतना में कल्पित, निर्मित, नियंत्रित और अस्तित्व में आता है। यह शानदार है कि यह कहानी एक विज्ञान पत्रिका के कवर पर है, लेकिन यह समझें कि यहाँ जो कुछ भी पूछा गया है और जिसका उत्तर दिया गया है वह मानव चेतना में एक मानसिक निर्माण है। चेतना को जानने का एकमात्र तरीका यह है कि मैं कौन हूँ।